नमस्कार साथियों, मेरा नाम है मनीष भारती और आप देख रहे हैं संस्कृति आईएएस यूट्यूब चैनल। साथियों, आज का जो मुद्दा है, दरअसल इस मुद्दे से हम सभी प्रभावित हैं। हम वो सभी लोग जिनके हाथ में मोबाइल फ़ोन है, हम सभी इससे रूबरू हो रहे हैं। हालांकि ये मसला जो है अभी यूएसए का है, ठीक है, लेकिन हम इसे भारत से जोड़ के भी देखेंगे। हम जब पढ़ेंगे आप देख पाएंगे, समझ पाएंगे कि आप भी कहीं ना कहीं इन चीज़ों से प्रभावित हैं। चलिए, मुद्दा क्या है? Meta's Instagram linked to depression, anxiety, insomnia in kids, US states lawsuit. अब ये मामला समझ लीजिए। Meta, Meta क्या है? फेसबुक जिसे आप पहले कहते थे ना, तो एक Meta अब उसी कंपनी का नाम हो गया है। उस पर मैं विस्तार से आपको बता दूंगा कि Meta क्या होता है। इसके तहत आप जानते हैं कि इसके तहत जो है फेसबुक वाला मुद्दा भी आ जाता है, व्हाट्सएप भी आ जाता है, आजकल एक थ्रेड आया है इंस्टाग्राम से जो जाके लिंक हो जाता है, फिर इंस्टाग्राम भी इसके तहत आ जाता है। तो मेटाज का जो इंस्टाग्राम है, अभी बात उस पर हम करेंगे, मतलब हम व्हाट्सएप को लेकर के भी बात नहीं करेंगे, थ्रेड या फेसबुक को लेकर के बात नहीं करेंगे। इंस्टाग्राम वाले मसले पर लॉसूट हुआ है यूएसए में, कई राज्यों ने किया है, तकरीबन 40 से अधिक राज्य जो हैं यूएसए के और ये अदालत में पहुंच गए हैं और ये मामला बहुत गंभीर हो गया है। और इन्होंने आरोप लगाया है Meta के इंस्टाग्राम पे कि भाई साहब आपके वजह से क्या हो रहे हैं, बच्चे बर्बाद हो रहे हैं। और बच्चे बर्बाद कैसे हो रहे हैं? शारीरिक तौर पर, मानसिक तौर पर भी हो रहे हैं, उनका व्यवहार भी परिवर्तन आ रहा है। और सबसे ज़्यादा जो प्रभावित कर रहा है वो mental health को लेकर के बातें की गई है कि आपने जो है आपके वजह से एंजाइटी हो रहा है, बच्चे अवसाद में जा रहे हैं, डिप्रेशन में जा रहे हैं, अनिद्रा की समस्या हो रही है, लगातार सो नहीं पा रहे हैं, इसके वजह से आपको जाकर के आपको जवाब देना पड़ेगा। इन्होंने अदालत में वहां पर याचिका दायर कर दी है। क्या है पूरा मुद्दा, उसको हम विस्तार से देख लेंगे। इसके प्रमुख बिंदु को सबसे पहले अगर समझते हैं तो जैसा मैंने कहा कि 40 से अधिक जो है अमेरिकी राज्य अदालत पहुंचे हैं, उसमें 42 टोटल हैं, ठीक है। तो 42 राज्य जो है Meta प्लेटफॉर्म और इसकी इंस्टाग्राम इकाई पर मुकदमा किए हैं, जैसा कि प्रमुख बिंदु में मैंने पहले ही बता दिया। आरोप क्या है, पहले बहुत बातें की चर्चा हम कर ही चुके हैं। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म को लेकर के चर्चा किया गया है और कहा गया है कि देखिए नशे की लत तक की बात की गई, एडिक्शन की बात की गई कि सोशल मीडिया का इस्तेमाल इतना हो रहा है कि सभी आदमी में, बुजुर्गों में भी ये चीज़ हो गया है। आजकल तो रील्स देखने का मामला आ गया है, आप 60 सेकंड में एक रील्स देखेंगे दूसरा आ जाएगा, दूसरा देखेंगे तीसरा आ जाएगा। और चीज़ें इसमें होती क्या है ना कि एक मान लीजिए पहला वाला रील्स है जो बहुत मोटिवेटेड आपको कर देगा, बहुत मोटिवेशन की बातें होगी, दूसरा आएगा जिसमें रोमांटिक चीज़ें होगा, तीसरा आएगा जो जिसमें सैडनेस की बातें रहेगी। तो कई चीज़ें आपको क्या होगा कि आपका माइंड, आप कभी रील्स देखते हुए समझिएगा कि आपका दिमाग जो है सोच नहीं पा रहा है। 60-60 सेकंड पे आप अलग-अलग आपके माइंड में थॉट आ रहे हैं, आपका इमोशन जो है उसमें परिवर्तन आ रहा है। अभी आप बहुत खुश थे एक रील्स देखते ही, और दूसरे रील्स देखते ही आप क्या है, आप परेशान हो जाते हैं। कहीं कुछ इस तरह का वीडियो आ गया कि आप कहीं कोई मारपीट कर रहा है या कुछ ऐसा हो गया है, आप सैडनेस में चले जाते हैं, आपको दुख होता है, उदासी में चले जाते हैं। तीसरा रील्स अचानक से ऊपर होता है, आप एकदम रोमांटिक सा फील करने लग जाते हैं। तो क्या हो रहा है, आपका जो हार्मोन्स तेज़ी से बदल रहा है, ठीक है, आपकी सोच माइंड के साथ खेल चल रहा है और ये सब सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के द्वारा चल रहा है। तो बारीकी से जब इन सब चीज़ों का आप अध्ययन करेंगे तो आप देखेंगे इन सब वजहों से आपके व्यवहार में परिवर्तन आया होगा, आप काफ़ी अलग तरह के व्यक्तित्व वाले इंसान बनते जा रहे होंगे। इसलिए कई बार कुछ लोग को कहना भी है कि भाई आप सोशल मीडिया का इस्तेमाल तो कीजिए पर बहुत ज़्यादा सतर्कता से कीजिए, क्योंकि आज सोशल मीडिया जो है वह लोगों को बहुत ज़्यादा परेशान कर रहा है। और mental पीस को लेकर के जब बातें की जाती है, mental health को लेकर बातें की जाती है, तब सोशल मीडिया नंबर वन पर आता है कि लोगों को सबसे अधिक परेशानी जो हो रहा है वह सोशल मीडिया से हो रहा है। बहुत रिसर्चर तो कहते हैं कि मोबाइल फ़ोन को ही दूर फेंक दीजिए, उसका ही ये सब काम है। तो नशे की लत की बात की गई है। इसने कहा कि युवाओं के मानसिक स्वास्थ्य को लेकर के संकट में डाल दिया है और सबसे ज़्यादा छोटे बच्चे और किशोर, छोटे बच्चे और किशोर कहने का तात्पर्य क्या है कि 14-15 वर्ष से नीचे के जो बच्चे हैं, अब उनमें क्या होता है, सोचने समझने की बहुत शक्ति तो नहीं होती है। आप देखेंगे, आप स्क्रीन टाइमर लगा देंगे, चलो ये रील्स नहीं देखना है, या अलग तरह के कुछ दृश्य हैं जो आपको विचलित कर सकता है, या कुछ ऐसा दृश्य हो सकता है जो आप देखना पसंद नहीं करेंगे या नहीं चाहेंगे कि आपके घर के बच्चे देखें, तो फिल्टर ये सब होना चाहिए। लेकिन आजकल देखा जा रहा है कि ये सब हो नहीं रहा है और किशोर हैं, बच्चे हैं, वह सही से जान नहीं पाते हैं, समझ नहीं पाते हैं कि उनके लिए क्या सही है क्या गलत है। तो लेकिन ये सब जानते हुए भी Meta पर यह आरोप लगा है कि इंस्टाग्राम जानबूझकर के ये सब काम कर रही है ताकि बच्चे और किशोर जो है इसके नशे में आ जाए, उनको इसका लत लग जाए। Meta के सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के उपयोग से बच्चों में अवसाद, चिंता, अनिद्रा और ख़ास करके अगर ये सब चीज़ें होता है तो बच्चों के लिए पढ़ाई तो बहुत ज़रूरी है ही, तो पढ़ाई पे, उसके शिक्षा पे उसका असर पड़ेगा और शिक्षा पर असर पड़ा, मानसिक स्वास्थ्य बिगड़ा, अनिद्रा हो गई, तो निश्चित तौर पर पूरी जो दिनचर्या है वही उनका खराब हो जाएगा। यह सब आरोप लगाया गया है जब उसमें याचिका में यह बात जो है बयालीस राज्यों ने अदालत पहुंच के दिया है, तो बहुत गंभीर मसला इसलिए कहा जाता है कि ये हो गया है। Meta ने युवाओं और किशोरों को लुभाने के लिए शक्तिशाली और अभूतपूर्व प्रौद्योगिकी का प्रयोग किया है। उन्होंने कहा कि देखिए, आप जानबूझ के ऐसे तकनीक का इस्तेमाल करते हैं जिससे जो है बच्चे, किशोर जो है आपके इंस्टाग्राम प्लेटफॉर्म की तरह आकर्षित हो जाए। इस तरह के तकनीक का, अब इस तरह के तकनीक का कहने का क्या मतलब है? अब देखिए, तकनीकी भाषा में क्या है तो एल्गोरिथम होता है, ठीक है। अब किसी इंजीनियर से पूछेंगे तो वो कहेंगे भाई साहब ये सब जो होता है वो एआई का कमाल है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का कमाल है, एल्गोरिथम है, ये सब चीज़ें। अब क्या है कि मान लीजिए, मैं आपको बताता हूँ, आप कभी गौर कीजिएगा, आपने एक रोमांटिक रील्स देखा, दूसरा भी देखा वैसा है, तीसरा भी देखा, अब आपके चॉइस को पकड़ लिया इंस्टाग्राम में। अब आप देखेंगे कि जब भी आप इंस्टाग्राम ओपन करेंगे प्लेटफॉर्म और रील्स देखेंगे, आपको ठीक वैसा ही वही अलग-अलग एक्टर का हो सकता है, किसी और व्यक्ति का हो सकता है या कोटेशन हो सकता है, लेकिन रोमांटिक ही ज़्यादा आपको मिलेगा। क्यों? क्योंकि आपको समझ लिया गया है एआई के द्वारा कि आपकी चॉइस क्या है। यानी कि इसलिए कहते हैं कि जो भी आजकल आप पसंद कर रहे हैं दरअसल वो आपकी पसंद है ही नहीं, वो बाजार की पसंद है और बाजार ने आपको समझ लिया है, चीज़ें बार बार आपको वही दिखाई जा रही है। इसलिए कहते कहा गया कि आपने जानबूझ के करके ऐसे तकनीक का इस्तेमाल किया है जिससे लुभाया जा सके, बच्चों को आकर्षित किया जा सके।
और जाहिर सी बात है, कोई भी प्लेटफॉर्म, कोई भी चीज़ें, संस्था अगर इस तरह का काम करती है तो उसका फाइनल उद्देश्य क्या है? मुनाफा कमाना, प्रॉफिट। धन जो है ना उसके इर्द गिर्द सभी चीज़ें घूम रहा है, यह बातें की गई है। युवा उपभोक्ता Meta के लिए अधिक विज्ञापन दाताओं के लिए सुरक्षित नजर आता है। क्यों? क्योंकि देखिए यह युवा है तो ये लंबे समय तक उसका जो है ग्राहक बना रहेगा। अब वृद्ध व्यक्ति को कोई लुभाना नहीं चाहता है, क्योंकि मामला उनका बनता है कि भाई वृद्ध है कब तक रहेगा, है ना। वृद्ध व्यक्ति के तरफ एक ही संस्था जो है वो आकर्षित होती है, इंश्योरेंस वाले, है ना, उनको लगता है कि यहाँ प्रॉफिट हो सकता है। तो युवाओं को लेकर के ये बातें इस तरह से की गई है कि युवा वर्ग जो है लंबे समय तक चूंकि इनके ग्राहक बने रह सकते हैं, इसीलिए यह इस तरह का तकनीक का इस्तेमाल कर रहे हैं ताकि युवाओं को आकर्षित किया जाए। तेरह वर्ष से कम उम्र के बच्चों के लिए डेटा के संग्रह पर प्रतिबंध लगाने वाले कानून का उल्लंघन का आरोप है और यह आरोप जो है यह Meta प्लेटफॉर्म के लिए अपने आप में बहुत बड़ा आरोप है। अगर यूएस के कानून के आधार पर मैं बात करूं तो तेरह वर्ष के कम उम्र के जो बच्चे हैं आप उनका डेटा संग्रहित ना करें, उस पर प्रतिबंध है। लेकिन Meta पर यह आरोप है कि आपने उनका भी डेटा स्टोर करके रखा है, उनके नेचर को समझा है, उसके अकॉर्डिंग जो है चीज़ें आप दिखाए जा रहे हैं। तो यह जो है आरोप अब बहुत मामला गंभीर होने वाला है। Meta ने अपने प्लेटफॉर्मों के खतरे के बारे में जनता को गुमराह किया गया है। ये कहा गया है कि आपने जानबूझ करके सही इंफॉर्मेशन नहीं दिया है कि आपके प्लेटफॉर्म का कोई व्यक्ति इस्तेमाल करता है तो उस पर क्या-क्या नुकसान हो सकता है, आपने नहीं बताया है। चलिए, यह तो आरोप हो गया उस पर। निश्चित तौर पर अब Meta और खास करके इंस्टाग्राम के लिए समस्या खड़ी हो गई है कि वह इन चीज़ों से कैसे निपटे। अब चलिए, सोशल मीडिया का बच्चों पर क्या प्रभाव पड़ रहा है इसको समझने की जरूरत है। जैसा मैंने पहले कहा कि नींद की कमी, अनिद्रा बहुत हो गई, क्योंकि लगातार आप मोबाइल देखेंगे, सोने से पहले भी देख रहे हैं, जागते ही पहले मोबाइल देख रहे हैं, और ये सिर्फ बच्चों के साथ है कि हम सबों के साथ है? हम सबों के साथ है। बच्चे ज़्यादा पिस जाते हैं कि वो सही निर्णय नहीं ले पाते हैं, इस वजह से तो नींद की समस्या है, अवसाद है। सोशल मीडिया अगर आप बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करेंगे ना तो डिप्रेशन में जाना तय मान के चलिए। दुनिया भर की रिसर्च कहती है। क्यों? क्योंकि अवसाद तब होता है जनरली जब आप बहुत ज़्यादा तुलना करने लग जाते हैं, आपको सेल्फ को लेकर के फिर डाउट होने लग जाता है, आपको लगता है फलाना ये कर गया, ये हो गया, आप सेल्फ को लेकर के बहुत ज़्यादा परेशानी में घिरते चले जाते हैं। अवसाद की स्थिति, कोई बात ऐसी होती है जो आपके मन में बैठ जाती है और सोशल मीडिया इसको बहुत ज़्यादा बढ़ावा देती है। इसलिए दुनिया भर के जो mental health पे काम करने वाले डॉक्टर होते हैं वह देखेंगे आपको जनरली सलाह यह देते हुए नजर आएंगे कि आप सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से या मोबाइल से थोड़ी सी दूरी बना के रखिए। एकाग्रता में कमी आती है निश्चित तौर पर, इतने ज़्यादा रील्स आएंगे, तुरंत तुरंत नए नए विचार आएंगे, आपका ध्यान कैसे लगेगा एक जगह, पढ़ाई लिखाई पर प्रभाव पड़ना तय ही।
परिजनों से दूरी की बात की गई है। निश्चित तौर पर जब आप मोबाइल लेके बैठे रहेंगे तो जाहिर सी बात है आपकी सिंगल फैमिली हो, ज्वाइंट फैमिली हो, आप वहाँ घुलेंगे मिलेंगे नहीं और इसका बुरा प्रभाव जो है आपके व्यक्तित्व पर पड़ना तय है। हालांकि आजकल तो यह भी देखा जाता है कि जो परिजन है, अभिभावक हैं, वो खुद ही मोबाइल पर लगे हुए हैं, बच्चे कहीं गायब हैं, तो इस तरह की समस्या भी हो रही है। हिंसक प्रवृत्ति में वृद्धि, ये लगातार आरोप लगता रहा है सोशल मीडिया पे कि सोशल मीडिया जो है फिल्टर नहीं करती है चीज़ों को सही से और मटेरियल वहाँ पर जो कंटेंट है उपलब्ध हो जाता है और लोग जो है खास करके बच्चे जो है काफ़ी हिंसक इससे होते जा रहे हैं। साइबर बुलिंग की समस्या तो बहुत ज़्यादा हो गई है। साइबर बुलिंग करने का क्या तात्पर्य है? किसी को आप बुलिंग क्यों करते हैं? उसे तंग किया जाता है। स्कूल वगैरह में छोटे बच्चे एक दूसरे को करते रहते हैं। साइबर बुलिंग जो है इसके तहत क्या क्या है, इंटरनेट के माध्यम से आप किसी को तंग करते हैं, किसी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के माध्यम से आप बुलिंग करते हैं, इसे साइबर बुलिंग कहा गया है। चलिए, social media use and children's well being study के हिसाब से institute of labour economics Britain, इसने रिसर्च किया कुछ चीज़ें और फिर इसने कुछ कंक्लूजन दिया है। क्या कहते हैं, जो बच्चे सोशल मीडिया का ज़्यादा वक्त बिताते थे वे अपने घर, परिवार, स्कूल, दोस्त और जीवन से ज़्यादा नाखुश रहने लगे। मैंने पहले कहा कि वो तुलना करने की प्रवृत्ति आएगी और सेल्फ को लेकर के डाउट आएगा, क्योंकि देखिए उस पर इतने सारे कंटेंट हैं कि आप देखेंगे आप कितना भी जीवन स्तर में बेहतर कर सके, वो सोशल मीडिया है, उसमें और अच्छी चीज़ें आपको देखने को मिल जाएगी, तो आपको लगेगा कि आप हमेशा ही कमतर हैं, इसलिए आप इन चीज़ों से परेशान लगातार होंगे और लगातार आप आभासी दुनिया में बने रहेंगे और आभासी दुनिया में रहेंगे तो उनके भीतर दूसरों के जीवन से अपनी तुलना करने की प्रवृत्ति जाहिर सी बात है हो ही जाएगी। Behaviour and information technology journal में प्रकाशित एक अध्ययन के अनुसार सोशल मीडिया का बढ़ता इस्तेमाल एंजाइटी, अवसाद और तनाव के बढ़ते स्तर से जुड़ा हुआ है। तो लगातार सभी रिपोर्ट जो है इस तरह की चीज़ें कहते आ रही है। अब Meta प्लेटफॉर्म के बारे में समझ लेते हैं। Meta प्लेटफॉर्म जो है अमेरिका का एक जो है मल्टीनेशनल कंपनी है, बहुराष्ट्रीय प्रौद्योगिकी समूह इसे माना गया है। जैसा मैंने पहले कहा था कि इसके अंदर आप फेसबुक भी आ जाता है, आप इंस्टाग्राम भी यूज करते होंगे, आप व्हाट्सअप यूज करते होंगे। व्हाट्सअप में भी अलग वैरायटी है, व्हाट्सअप बिजनेस, आजकल तो व्हाट्सअप पे भी चैनल आ गया है। उसके बाद एक नया आ गया है आजकल जो Meta ने लॉन्च किया है, इंस्टाग्राम का थ्रेड वाला आप मामला देखते होंगे, जो कि एक्स प्लेटफॉर्म, एक्स वाला प्लेटफॉर्म जो है इसको पहले ट्विटर कहा जाता था, तो इसी से मिलता जुलता आ गया है थ्रेड का मामला। तो ये सभी जो है इसके Meta के अंतर्गत आता है। इसकी स्थापना जो है वर्ष 2004 में द फेसबुक इंक के माध्यम से किया गया था और वर्ष 2004 में द फेसबुक इंक से इसका नाम बदलकर द हटा दिया, फेसबुक इंक कर दिया गया। और फिर हाल ही में 2021 में फेसबुक इंक से नाम बदलकर Meta प्लेटफॉर्म्स इंक इसका नाम कर दिया गया। तो ये मामला यहाँ पर विस्तार से आपको समझ में आ गया। इस पर एक संभावित प्रश्न है और प्रश्न क्या है, Meta क्या है? ठीक है, प्रीलिम्स के स्तर का प्रश्न है। अमेरिका द्वारा विकसित हाइड्रोजन बम, अमेरिका द्वारा शुक्र ग्रह के लिए भेजा गया एक अंतरिक्ष यान, दुनिया के सबसे बड़ी इलेक्ट्रॉनिक वाहन निर्माता कंपनी, या फिर डी कहता है एक बहुराष्ट्रीय प्रौद्योगिकी समूह। ये चार विकल्प आपको दिया गया है। इस चार विकल्प में जो भी सही लगे उसका सही जवाब चयन करके आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। इस लेक्चर में इतना ही रखते हैं। आप सोशल मीडिया से कितने प्रभावित हैं, दिन के कितने घंटे यूज करते हैं, और यदि आपने पहले इस्तेमाल किया है आपको क्या-क्या परेशानी हुई है, और आपने जब सोशल मीडिया के इस्तेमाल को छोड़ा है या कम किया है, दोनों ही चीज़ें, रेगुलेशन सही होना चाहिए, तो फिर आपने क्या अच्छा बदलाव खुद में पाया है, ये सभी बात आप जो है चाहे तो कमेंट बॉक्स में खुल के लिख सकते हैं, उस पर हम चर्चा कर सकते हैं। इस लेक्चर में इतना ही, किसी दूसरे लेक्चर में आपसे मुलाकात होगी। अपना ख्याल रखिए और अपने मानसिक स्वास्थ्य का सबसे ज़्यादा ख्याल रखिए। इन्हीं बातों के साथ हमें विदा दीजिए, मिलते हैं फिर। Thank you.